मोबाइल फ़ोन कहां से खरीदे? जी हां दोस्तों, ऑफलाइन मार्केट से खरीदा जाए या फिर ऑनलाइन मार्केट से खरीदा जाए। अगर आप ऑनलाइन मार्केट से खरीदना चाहते हैं तो कौन सा वेबसाइट आपके लिए अच्छा होगा जहां पे आपको सस्ते दाम में मोबाइल फ़ोन्स मिल जाएंगे और आपको साथ में कई सारे बेनिफिट्स भी मिल जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपना मोबाइल फ़ोन परचेज करना चाहते हैं तो आपके लिए ऑफलाइन मार्केट अच्छा होगा या फिर ऑनलाइन मार्केट अच्छा होगा। अगर आप ऑनलाइन मार्केट से फ़ोन खरीदते हैं तो आपको कौन से वेबसाइट से अपने फ़ोन को खरीदना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिमन्यु और आप देख रहे हैं Techme Official YouTube चैनल। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आज से कुछ साल पहले जब इंडिया में ऑनलाइन मार्केट अवेलेबल नहीं था तो उस टाइम कस्टमर क्या करते थे, ऑफलाइन दुकानों में जाते थे और अपने प्रोडक्ट को परचेज कर लेते थे। ऐसा करना उनके लिए काफ़ी हद तक अच्छा होता था क्योंकि वो ऑफलाइन मार्केट के ऊपर काफ़ी ट्रस्ट करते थे। पर धीरे धीरे इंडिया में ई कॉमर्स कंपनी आकर अपने कस्टमर को लुभाने लगी और धीरे धीरे जो लोग थे ऑफलाइन मार्केट से ऑनलाइन मार्केट में शिफ्ट होने लगे। ऐसा वो इसलिए कर रहे थे क्योंकि ऑनलाइन मार्केट में उनको काफ़ी सस्ते में प्रोडक्ट मिल जाते थे और साथ में कई सारे बेनिफिट्स भी उनको मिल जाते थे और वो अपने ऑर्डर को कहीं से भी प्लेस कर देते थे और उनके लोकेशन पे वो ऑर्डर रिसीव हो जाता था। भारत में करीब पचहत्तर परसेंट ऐसे लोग हैं जो ऑनलाइन प्रोडक्ट खरीदना पसंद करते हैं क्योंकि वो आज ऑनलाइन इतना ट्रस्ट करते हैं कि किसी भी प्रोडक्ट को आंख बंद कर ही खरीद लेते हैं। पर ऐसा करना क्या हमारे लिए अच्छा है? तो मैं बोलूँगा दोस्तों काफ़ी हद तक ये अच्छा नहीं है, क्योंकि अगर आप किसी भी प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं तो आप दोनों मार्केट में पहले रिसर्च करें। आप एक बार ऑफलाइन भी रिसर्च कर ले और आप एक बार ऑनलाइन भी रिसर्च कर ले। जहां पर आपको प्रोडक्ट सस्ता लगता है वहीं पर आप प्रोडक्ट को परचेज करें। बाद में ऑनलाइन मार्केट में इतना ट्रैफिक आने लगा कि लोग आंख बंद कर ही अपने प्रोडक्ट को परचेज कर लेते थे और कंपनी उस टाइम क्या की इसी चीज का फायदा उठाने लगी। कंपनी जिस प्रोडक्ट का रेंज सस्ता कर रही थी उसी प्रोडक्ट को आज बढ़ाने लगी है। यानी अगर आप रिसर्च करेंगे तो आपको ऑफलाइन मार्केट में वो प्रोडक्ट सस्ता मिल जाएगा जो ऑनलाइन प्रोडक्ट आपको दिखा रहा है। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको एक रिकमेंड करना चाहता हूँ कि अगर आप किसी भी प्रोडक्ट को परचेज करना चाहते हैं तो आप एक बार ऑफलाइन मार्केट जरूर विजिट कर ले, क्योंकि हो सकता है कि आपको वो प्रोडक्ट ऑनलाइन में काफ़ी महंगा में मिले और आपको ऑफलाइन में वो सस्ता मिल जाए। तो मैं ये पर्सनली आपको सजेस्ट करता हूं कि आप एक बार ऑफलाइन मार्केट जरूर विजिट कर लें। अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन को ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो वो कौन से वेबसाइट है जहां से अपने मोबाइल फ़ोन को आप परचेज कर सकते हैं, ताकि आप अपने मोबाइल फ़ोन्स को काफ़ी हद तक सस्ते दाम में और काफ़ी सारे बेनिफिट्स का लाभ भी आप उठा पाएँ। दोस्तों अब आप बोलेंगे कि अभी तो आप ऑफलाइन मार्केट की बड़ाई कर रहे थे, यानी आप ऑफलाइन मार्केट की तारीफ कर रहे थे और अभी अचानक से आप ऑनलाइन मार्केट के बारे में बात कर रहे हैं। मैं यहाँ पे ऑनलाइन मार्केट की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी हद तक हमारे लिए ऑनलाइन मार्केट भी अच्छा होता है। दोस्तों अगर आप अपने प्रोडक्ट को ई एम आई पे खरीदना चाहते हैं, यानी आप अपने इंस्टॉलमेंट पे प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं, या फिर अगर आपके पास कोई पुराना फ़ोन है और आप उसको एक्सचेंज करके न्यू फ़ोन लेना चाहते हैं तो आपको वो ऑनलाइन मार्केट में इसकी सुविधा मिल जाती है। अगर आप महंगे फ़ोन को परचेज करना चाहते हैं, यानी कि एप्पल के प्रोडक्ट को आप परचेज करना चाहते हैं, सैमसंग यानी बड़े बड़े फ़ोन जो महंगे होते हैं उनके प्रोडक्ट को आप परचेज करना चाहते हैं तो मैं आपको एक रिकमेंड करूंगा कि आप उनके ऑफिशियल वेबसाइट से जाके प्रोडक्ट को परचेज करें ताकि आपको जेन्युइन प्रोडक्ट मिल पाए और आपको वारंटी या फिर गारंटी की कोई भी प्रॉब्लम्स। उसके बाद दोस्तो हम बात कर लेते हैं अमेज़न के बारे में। आज अमेज़न वर्ल्ड का top number one e commerce company बन चुका है। आज हम अमेज़न के साथ काफ़ी ट्रस्ट करते हैं और किसी भी प्रोडक्ट को आंख बंद कर ही अमेज़न के साथ खरीदते हैं। तो दोस्तों कुछ हद तक हमारे लिए अमेज़न से खरीदना भी काफ़ी बेटर होता है क्योंकि आपको यहाँ पे किसी भी प्रोडक्ट में ई एम आई की फैसिलिटी मिल जाती है और आप यहाँ पे अपने प्रोडक्ट को एक्सचेंज करके न्यू फोन्स भी ले सकते हैं। और भी यहाँ पे कई सारे आपको ऑफर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको कार्ड्स की ऑफर्स मिल जाती है, यहाँ पे आपको कूपन्स के ऑफर्स मिल जाते हैं। तो कुछ हद तक आप अपने प्रोडक्ट को अमेज़न से भी परचेज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं फ्लिपकार्ट के बारे में। दोस्तों फ्लिपकार्ट भी काफ़ी हद तक बढ़िया ई कॉमर्स कंपनी है, यानी अगर हम बात करें तो नंबर वन अमेज़न के बाद फ्लिपकार्ट का ही नंबर आता है। और फ्लिपकार्ट में दोस्तों वीकेंड में हर एक दिन एक सेल होता है जिसके अंतर्गत आपको काफ़ी सस्ते में आपको फ़ोन मिल जाता है। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको पर्सनली एक चीज़ रिकमेंड कर रहा हूँ जिसको आप बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे। दोस्तों क्या होता है कि हम जब मोबाइल फ़ोन्स को परचेज करना चाहते हैं तो हम अपने पुराने वाले फ़ोन को एक्सचेंज नहीं करते हैं, यानी हम सोचते हैं कि हमारे पास न्यू फ़ोन भी आ जाए और हम पुराने फ़ोन को भी रखें। तो बिल्कुल भी ऐसा आप नहीं करें दोस्तों। आप जब भी फ़ोन को खरीदे तो अपने पुराने फ़ोन को आप एक्सचेंज करके न्यू फ़ोन को ले, क्योंकि नए फ़ोन्स आने के बाद दोस्तों हम क्या करते हैं, पुराने फ़ोन को बिल्कुल ही यूज़ नहीं करते हैं और वो हमारे लिए वेस्ट हो जाता है। सो I hope दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन जितने भी मैंने वीडियो में आज आपके साथ शेयर की है वो आपके लिए काफ़ी हद तक बेनिफिट्स होगा। और अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप अपने मोबाइल फोन्स को ऑनलाइन या ऑफलाइन क्या परचेज करना है वो आपको पता चल जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी इशू है तो आप हमें comment बॉक्स पे comment करें, मैं आपको वीडियो से रिलेटेड इशू के बारे में आपको आंसर करूंगा। दोस्तों मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।